नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी अभ्यर्थी जब से परीक्षा दे के आए हैं, आप लोगों के दिमाग में बस दो ही सवाल आ रहे हैं। पहला आ रहा है कट ऑफ क्या रहेगी, क्या ज़्यादा रहेगी या कम रहेगी, या फिर आप लोग का रिजल्ट, आप लोग का परिणाम कब तक आएगा। तो आज का वीडियो आप सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसा कि आज की वीडियो में हम दोनों ही मुद्दों में बात करने वाले हैं काफ़ी डिटेल में, और आज का वीडियो आप सभी अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे ऐसे ही सभी अपडेट्स आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस बार आप लोग की क्या रहने वाली है कट ऑफ, फिर बात करेंगे आप लोग के परिणाम यानी कि रिजल्ट के बारे में। तो इस बार जैसा कि पाया गया कि परीक्षा में आप लोग की जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्रेजेंट थे वो हर बार की अपेक्षा में कुछ कम थे। जी हाँ, इस बार जो एबसेंटी का आंकड़ा था वो करीब करीब साठ परसेंट था, यानी कि करीब साठ परसेंट लोगों ने पेपर दिया और चालीस परसेंट लोगों ने पेपर नहीं दिया आपकी परीक्षा में, जितने लोगों ने अप्लाई किया था उसके कंपैरिजन में, ठीक है। तो पहला यहाँ पे कंपटीशन लेवल बहुत आपका कम हो गया। उसके बाद आपका जो एग्जाम लेवल था वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई देखा गया इस बार। हर बार आपका पेपर जो है मॉडरेट आता था, इजी टू मॉडरेट या मॉडरेट टू हार्ड कैसे, मतलब प्रॉपर तरीके से मॉडरेट टू हार्ड में था, ठीक है। तो ये दो फैक्टर आपकी कट ऑफ को कम करने में काफ़ी ही अहम भूमिका निभाएंगे और इस बार आपकी कट ऑफ जो है उम्मीद से कुछ कम रहने वाली है। तो अगर आपके मार्क्स, आपका स्कोर कुछ कम भी है तो भी आप अपने को निराश न समझें, हो सकता है आपका सिलेक्शन कम स्कोर पे ही हो जाए। और अगला डाउट आता है आप लोग का रिजल्ट का। तो भाइयों, आप लोग का रिजल्ट इसी माह में, जी हाँ, इसी माह के अंत तक देखने को मिल जाएगा, कंफर्म अपडेट आयोग की ओर से। और जैसे ही आप लोग का परिणाम जारी करा जाएगा, आप लोग को मिलेगी अपडेट हमारे चैनल पे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही था, मिलता है आप लोग से जैसे कोई अगली अपडेट आएगी तुरंत आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगी, उसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे कि अपडेट आते हैं आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। इस वीडियो में इतना ही, मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।